नमस्कार और धन्नकार जी आज का विशह है मीठी बोली मिठास और मीठी बोली का जीवन में बहुत ही महत्व हैं जिसके जीवन में खुशियां आनन्द और प्रेम का वाश होता है उसके जुबान से ही मीठी बोली निकलती है और साथ संगत बोली का मीठा होना अपने आप में एक दवाई जैसा काम करता है वहीं बोली की कड़वाहट जहर जैसा काम करती है संतो ने कहा है मधुर वचन है औसधी कटुक वचन है तीर कि मीठी अगर जुबान है तो वह औसधी का काम करती है और अगर कड़वे बोल कहीं से बोले जाते हैं तो तीर जैसे चुब जाते है महापुर्सों ने इतना समझाया कि अगर तीर चुबने वाले जुबान है तो उससे अच्छा है कि चुप रहा जाए हम अगर चुप रहते हैं तो बहुत सारी समस्याओं का समाधान भी हो जाता है और अपने मन पे कितना नियंत्रण है इस बात का भी एहसास होता है साथ संगत महापुर्सों ने कहा है कागा काको धनहरे कोयल काको देत मीठे वचन सुनाई के जग अपनू कर लेत कववा किसी की संपत्ति नहीं लेता और कोयल किसी को संपत्ति दे नहीं देती अंतर सिर्फ इतना है कि मीठे वचन से कोयल सबको अपनी ओर खीच लेती है और कववा करकस दुवान के कारण किसी को प्यारा नहीं लगता इसलिए जीवन में जिसके बोल मीठे होते हैं जिसके बोल में हित भरे वचन होते हैं सब ही उनकी खोज करते हैं जीस फुल में खुस्बू होती है वहाँ पे भावरे स्वता ही चले जाते हैं और साथ सिंगत मीठा जुबान का होना कहीं न कहीं हम सकरात्मक सोच के साथ जूड़े हुए हैं कहीं न कहीं हमारे अंदर प्रेम है नम्रता है बिश्वास है इस बात को भी इंगित करता है हमारे जुबान में मिठास तो तभी आ सकती है जब हमारे हिर्दय में प्रेम होगा और प्रेम तो तभी होगा जब इस बात का एहसास होगा कि सब में परमात्मा है राम बोले रमा बोले राम बिना को बोले रे अगर ऐसी भावना होगी तभी सासंगत हम सबसे प्यार से बात कर सकते हैं सबसे अच्छी तरह से नम्रता से पेशा सकते हैं अन्यथा सासंगत ये संभव ही नहीं है इसलिए युगों से महापुर्षों ने समझाया कि महापुर्षों की संगती करनी है, महापुर्षों के साथ रहना है, महापुर्षों के वचनों का अनुसरन करना है, महापुर्षों के कर्मों का अनुकरन करना है, तब ही हमारा जीवन सुन्दर हो सकता है, तब ही हमारा जु जुबान मिठा होता है तो सारसंगत सब कोई हमें प्यार देते हैं अन्यथा सारसंगत कोई नहीं पूस्ता, साथ संगत यहां तक समझाया गया, जीवा ऐसी बावरी, कह गई आल पताल, बोल बाल भीतर गई, पिटता रहा कपाल, कि जीव से कुछ भी बोल दिया, जुबान से कुछ भी बोल दिया, तो जीव तो अंदर चली जाती है, मुह के, लेकिन सर पे जूते पड़ते ह आउसा शीओंगत हम सभी इस बात से छेतन रहें, कि हमें सोच समझके कुछ बात बोलना है, सोच समझके ऐसे वचन का आधार लेना है जिससे हम भी खुसहाल रहें और किसी के लिए खुसहाली का सबक बने, खुसहाली के कारण बने, इन सब्दों से हिदा सापसे इजाज़ चाहेगा प्यार से बूलिए धनकाजे